जय हिंद दोस्तों, मैं Vikash Bhardwaj एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, जो कि मॉडर्न हिस्ट्री का पार्ट है, उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे, जिससे संबंधित कि पिछले भी RPF रूल 72 में सवाल पूछे गए थे और आगे भी इस प्रकार के सवाल के आने की पूरी संभावना है। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, सारे सवाल जो है महत्वपूर्ण हैं, सारे पॉइंट महत्वपूर्ण रखे गए हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक मॉक टेस्ट में इनरोल नहीं कर रखा है तो मॉक टेस्ट में इनरोल कर लीजिएगा, ताकि आप अपनी तैयारी का आकलन समय-समय पर कर पाएँ और अपनी जो कमियां हैं उसे दूर कर पाएँ। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, जिसमें हम लोग भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखेंगे। सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है वो तीन भागों में बटा हुआ है। पहला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन हुआ 1885 में। वहीं दूसरा जो है स्वतंत्रता आंदोलन की महत्वपूर्ण तिथियां से संबंधित है, और तीसरा जो है प्रमुख घटनाएं। तो इस वीडियो में हम लोग प्रमुख घटनाओं को देखेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी घटनाएं हैं जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान घटित हुई। इन आंदोलनों में सबसे पहला है बंगाल विभाजन, जो कि 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था। बंगाल विभाजन की जानकारी जारी राष्ट्रीय चेतना को समाप्त करने के उद्देश्य से लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की थी, जो कि 16 अक्टूबर 1905 से प्रभावी हुआ। बंग भंग विरोधी स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन 7 अगस्त 1905 को प्रारंभ हुए, जिसको कि बंग भंग विरोधी आंदोलन कहते हैं। 16 अक्टूबर 1905 को शोक दिवस एवं रक्षाबंधन दिवस के रूप में भी मनाया गया था बंगाल विभाजन के अवसर पर। 1905 के बाद अनेक समाचार पत्र संध्या, युगांतर, काल आदि क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का समर्थन करने लगे। तो ये संध्या, युगांतर और काल क्या थे? ये समाचार पत्र के नाम थे। अप्रैल 1908 में खुदीराम बोस प्रफुल्ल चाकी द्वारा मुजफ्फरपुर के जज किंग फोर्ड को मारने की कोशिश की गई थी। तो ये इंपॉर्टेंट आता है कि मुजफ्फरपुर के जज कौन थे, तो किंग्स फोर्ड थे, और उन पर जो है बम किसने फेंका? खुदीराम बोस, प्रफुल्ल चाकी ने। कब की ये घटना है? अप्रैल 1908 की है। कलकत्ता से दिल्ली राजधानी परिवर्तन के समय वायसराय हार्डिंग पर फेंके गए बम की योजना किसने बनाई थी? रास बिहारी बोस ने बनाई थी। जो कलकत्ता से दिल्ली राजधानी परिवर्तन हुआ 1911 में, उसमें जो वायसराय हार्डिंग पर जो बम फेंकने की योजना थी उसे रास बिहारी बोस ने बनाया था।
अगली जो प्रमुख घटना है वो है 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन, जिसको कि स्वदेशी और स्वराज भी कहते हैं। इसमें महत्वपूर्ण चीज है कि लाल बाल पाल और अरविंद घोष के प्रयासों के फलस्वरूप स्वदेशी व स्वराज्य की मांग की गई थी। लाल बाल पाल जो कि गरमपंथी दल के थे, तो इस तरीके से लाल से हो गया लाल बहादुर शास्त्री, बाल से हो गया बाल गंगाधर तिलक और पाल से हो गया बिपिन चंद्र पाल। 1905 के बनारस अधिवेशन में गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में कांग्रेस ने स्वदेशी, यहाँ देखिएगा ये पूछा जाएगा कि स्वदेशी शब्द सब, सबसे पहले मांग किसने की थी, तो गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी 1905 के बनारस अधिवेशन में। ठीक उसी प्रकार से 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में कांग्रेस ने स्वराज की मांग की थी। तो स्वदेशी और स्वराज ये सवाल अक्सर पूछे जाते हैं। अगली जो प्रमुख घटना है वो है मुस्लिम लीग की स्थापना। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई, सलीमुल्लाह खां एवं आगा खां के नेतृत्व में कहाँ, ढाका में हुई थी, जिसका उद्देश्य क्या था, ब्रिटिश सरकार के प्रति मुसलमानों की निष्ठा में वृद्धि करना तथा राजनीतिक अधिकारों की रक्षा करना था। मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष वकार उल वकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बिंदु है दोस्तों, यहाँ से सवाल आपको आएंगे। आगे है नवाब सलीमुल्लाह खां इसके संस्थापक अध्यक्ष थे। तो पहले अध्यक्ष जो थे वो नवाब सलीमुल्लाह खां थे। तो ये थी मुस्लिम लीग से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें। वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक करके मोटिवेशन जरूर बढ़ाइएगा। अगली जो घटना है वो है सूरत स्प्लिट 1907। कांग्रेस का विभाजन इसमें हुआ था। तो कैसे, 1907 में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन सूरत में हुआ था, इसलिए इसको सूरत स्प्लिट के नाम से भी जाना जाता है। और इस अधिवेशन में क्या हुआ था, उदारवादी और उग्रवादी नेताओं के बीच वैचारिक मतभेद सामने आए थे। क्या हुआ था, उदारवादी और उग्रवादी जो भी थे उनके दोनों के बीच क्या हुआ था, वैचारिक मतभेद हुआ था, इसी कारण से यह स्प्लिट हुआ था। सूरत के विभाजन का तात्कालीन कारण क्या था, अध्यक्षों के चुनाव का मुद्दा, कि दो व्यक्तियों में अध्यक्ष के लिए चुनाव में कन्फ्लिक्ट हो गया था, जिसके कारण क्या हुआ था कि कांग्रेस का विभाजन हो गया था। कुछ लोग ये कह रहे थे कि कांग्रेस को नरमपंथियों की आवश्यकता है, मतलब उदारवादियों की, उनके नेता होने चाहिए, लेकिन कुछ लोगों का कहना था कि एक्सट्रीमिस्ट जो उग्रवादी हैं उनके नेता होने चाहिए ताकि जो है उग्र फैसले लिए जाएं और भारत को जल्द से जल्द आज़ाद कराया जाए।
अगली जो घटना है वो है राजधानी की कलकत्ता से दिल्ली परिवर्तन, जिसको कि राजधानी परिवर्तन कहते हैं। यह उन्नीस उन्नीस सौ ग्यारह में हुई थी दोस्तों। ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज पंचम का दिल्ली आगमन हुआ, जिसके स्वागत में भव्य दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया। सवाल ऐसे पूछा जाता है कि दिल्ली दरबार का आयोजन किस वर्ष हुआ, तो 1911 में, मतलब 1911 में। उसी दरबार में बंगाल विभाजन को रद्द किया गया। बंगाल विभाजन कब हुआ? 1905 में हुआ था, 16 अक्टूबर। तो वो उसको रद्द कर दिया गया। साथ ही साथ ये कहा गया कि राजधानी को अब परिवर्तित करके दिल्ली ले जाया जाए। तो 1 अप्रैल 1912 को क्या हुआ, दिल्ली जो है भारत की राजधानी हुई कलकत्ता की जगह। तो ये एक घटना थी राजधानी परिवर्तन की। फिर कौन सी घटना हुई? फिर घटना हुई ताना भगत आंदोलन, जो कि किसान आंदोलन से संबंधित था। ताना भगत आंदोलन बिहार के दक्षिणी भाग झारखंड में 1914 में आरंभ हुआ था। यह आदिवासियों का पहला आंदोलन था, इसलिए इस इंपॉर्टेंट है। आदिवासियों का पहला आंदोलन ताना भगत आंदोलन, जिसमें सत्याग्रह को महत्व दिया गया था। इसमें खून खराबा नहीं, सत्याग्रह किया गया था। फिर है इस आंदोलन को जतरा भगत नामक व्यक्ति ने नेतृत्व किया था। और यह आंदोलन किस लिए था? ऊंची भू राजस्व दर तथा चौकीदारी कर के विरुद्ध में आरंभ हुआ था। अगली जो महत्वपूर्ण घटना है वो है समुद्री जहाज की एक सच्ची घटना, जिसे कामागाटा मारू प्रकरण 1914 कहते हैं। इसमें क्या था? ये 1914 में कनाडा में भारतीयों के प्रवेश से संबंधित विवाद था। एक जहाज था जिसको कि गुरदीप सिंह नाम के, एक जहाज था जिसका नाम कामागाटा मारू था। उसे गुरदीप सिंह जो है 376 यात्रियों के साथ लेकर के कनाडा की ओर गए थे, लेकिन कनाडा सरकार ने उन्हें वहां उतरने से मना कर दिया और तब जाकर के जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसे कामागाटा मारू प्रकरण के नाम से हम लोग जानते हैं। अगली जो महत्वपूर्ण घटना है वो है लखनऊ पैक्ट, जिसे कि लखनऊ समझौता कहते हैं। ये 1916 में हुआ था। 1916 में किनके किनके बीच हुआ? मुस्लिम लीग के नेता मोहम्मद अली जिन्ना और कांग्रेस के नेता के बीच यह एक संयुक्त समिति का गठन किया गया। और 1916 में मुस्लिम लीग तथा कांग्रेस के संयुक्त अधिवेशन जो लखनऊ में हुआ, इसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजुमदार ने की थी। और अधिवेश, अधिवेशन लखनऊ में होने के कारण जो समझौता हुआ, इसलिए इसका नाम लखनऊ समझौता पड़ा। लखनऊ अधिवेशन की दो महत्वपूर्ण घटनाएं थी। इसमें दो चीज़ों पर फैसला लिया गया था। पहला ये कि उग्रवादियों को, जिन्हें पिछले नौ वर्ष से कांग्रेस से निष्कासित किया गया था, उन्हें एक बार पुनः कांग्रेस में प्रवेश किया गया। तो पीछे हम लोगों ने देखा कि सूरत स्प्लिट जो 1907 में हुआ था, सूरत का विभाजन, सूरत विभाजन, उसमें जो है क्या हुए थे, उदारवादी और उग्रवादी दोनों अलग हो गए थे, लेकिन उग्रवादियों को फिर जो है कांग्रेस में शामिल किया गया, किसमें, 1916 में। और दूसरा, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच एक ऐतिहासिक लखनऊ समझौता हुआ था।
अब लखनऊ समझौता में क्या मिला? तो कांग्रेस ने पहली बार मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की मांग औपचारिक रूप से स्वीकार कर ली। मतलब ये कहा गया कि मुसलमान जो है एक पृथक निर्वाचन मंडल उनका घोषित किया जाएगा और जो कि कांग्रेस की एक बड़ी बड़ी भूल सिद्ध हुई। कांग्रेस के लखनऊ सम्मेलन में उग्रवादी और उदारवादियों को पुनः एक करने में किनकी भूमिका थी? तो तिलक और एनी बेसेंट की महत्वपूर्ण भूमिका थी। तो ये भी सवाल एग्जाम में पूछा जाता है कि दोनों को मिलाने में किनकी भूमिकाएं थी, तो तिलक और एनी बेसेंट की। चलते हैं आगे। अगली जो महत्वपूर्ण घटना है वो है होम रूल लीग आंदोलन। ये भी 1916 में ही हुआ था और इसमें यह कहा गया था कि एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने मिलकर के होम रूल लीग का शुरुआत किया था। मतलब सबसे पहले होम रूल लीग की शुरुआत किसने की? तो एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने। उसमें भी बाल गंगाधर तिलक ने 28 अप्रैल 1916 को क्या किया, बेलगाम पूना में सबसे पहले होम रूल लीग की स्थापना की। जोसेफ बैप्टिस्टा उसके अध्यक्ष थे और इनका जो होम रूल आंदोलन, होम रूल लीग था वो कर्नाटक, महाराष्ट्र जिसमें बंबई को छोड़ के मध्य प्रांत बराकर इसका कार्य क्षेत्र था। इसी समय तिलक ने जो है मराठा अंग्रेजी में व केसरी मराठी में पत्रिका का संपादन किया था। वहीं सितंबर 1916 में एनी बेसेंट ने, जो ये चित्र में दिख रही हैं, एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना की थी जिसके अध्यक्ष जॉर्ज अरुंडेल थे और एनी बेसेंट ने न्यू इंडिया एवं कॉमनवेल्थ नामक पत्रिका का प्रकाशन किया था। तो इस स्लाइड में दोस्तों तीन चार सवाल आपको बहुत आसानी से बन जाएंगे। सबसे पहले जो तिलक के होम रूल लीग के अध्यक्ष कौन थे? जोसेफ बैप्टिस्टा। वहीं आपको एनी बेसेंट के होम रूल लीग के अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज अरुंडेल। वहीं पर इनका कार्यक्षेत्र कर्नाटक, महाराष्ट्र, बंबई छोड़ के मध्य प्रांत बराकर था और एनी बेसेंट का इन जगहों को छोड़ के पूरे भारत में था। तिलक ने क्या किया, मराठा जो कि अंग्रेजी भाषा का और केसरी जो मराठी भाषा का है, ये पत्रिका का संपादन किया। वहीं एनी बेसेंट ने न्यू इंडिया एवं कॉमनवेल्थ पत्रिका का प्रकाशन किया। चलते हैं आगे। अगली जो घटना है वो है चंपारण सत्याग्रह 1917। 1917 में चंपारण के किसान राजकुमार शुक्ला के निमंत्रण पर गांधी जी चंपारण आए थे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, राजकुमार शुक्ला के निमंत्रण पे। इसके बाद चंपारण में विवाद क्या था? तो चंपारण में नील के किसानों की स्थिति तीन कठिया पद्धति, जिसके अंतर्गत तीन बटा बीसवें हिस्से पर नील की खेती करना अनिवार्य था, के कारण खराब थी। मतलब नील की खेती अनिवार्य था, तीन बटा बीसवां हिस्सा, ये ध्यान रखिएगा। इसमें तीन कठिया पद्धति है तो ऑप्शन में एक बटा तीन भी दे देता है, तो वो एक बटा तीन गलत है, तीन बटा बीस, क्योंकि एक बीघा में तीन बीस कट्ठा होता है और उसमें तीन कठिया मतलब तीन कट्ठे में जो है नील की खेती करनी थी। तो ये हो गया नील। इसके बाद गांधी जी ने नील किसानों के समर्थन में सत्याग्रह का पहली बार प्रयोग किया था। तो यह भी सवाल पूछा जाता है कि महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का पहली बार प्रयोग कब किया था? तो चंपारण सत्याग्रह में। इस आंदोलन में और भी नेता जुड़े थे, राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी, महादेव देसाई इत्यादि।
चंपारण सत्याग्रह के सत्याग्रह के दौरान गांधी जी के कुशल नेतृत्व से प्रभावित होकर के ही रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्हें महात्मा की उपाधि दी थी। तो ये हम लोगों ने देखा चंपारण सत्याग्रह घटना के बारे में। आज के इस वीडियो में हम इसे यहीं पर रोकेंगे। बाकी की जो प्रमुख घटनाएं हैं उसे हम दूसरे पार्ट में देखेंगे, तो उस पार्ट के लिए आप थोड़ा इंतज़ार करिए। यह पार्ट अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करके मोटिवेशन बढ़ाइएगा, इसे शेयर करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे लाभान्वित हो पाएँ। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिएगा। अंत में इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखने के लिए आप सभी मित्रों का दिल से धन्यवाद।